जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं लूज मोशन की दवा। लूज मोशन हो जाने पर डॉक्टर के द्वारा कौन कौन सी दवा दी जाती है? जैसे गर्मियाँ आ गई हैं, पेट में दर्द वगैरह, डायरिया वगैरह ज़्यादा शुरू हो जाता है। जैसे कि तेला भुना चीज़ें हम गर्मियों में खाते हैं तो उसकी वजह से हमारा पेट खराब हो जाता है, पेट में दर्द रहता है, मरोड़ रहता है है दस्त बार बार आने लगता है। तो उस समय में उस समय में डॉक्टर के द्वारा जो दवा दी जाती है उसके बारे में आज हम पूरा डिटेल से आज को आपको हिंदी में बताएँगे कौन सी दवा कैसे खानी होती है, जिससे आपको बार बार हो रहा दस्त ठीक हो जाएगा।
है। दस।
दस्त के साथ में अगर आपके पेट में दर्द है तो वो भी ठीक हो जाएगा। चलिए दवा जान लेते हैं वो कौन कौन सा होता है। जैसे कि हम बात करते हैं सबसे पहले मेडिसिन की, जो हमारा सबसे पहला मेडिसिन है वो है Loperamide. Loperamide टेबलेट ये भी काफ़ी अच्छा टेबलेट होता है। जैसे कि ये लूज मोशन की समस्या में काफ़ी अच्छा वर्क करता है। जब किसी को लूज मोशन हो जाता है तब भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दिया जाता है। ये टेबलेट आपको एक गोली सुबह और एक गोली शाम को खाना है, जिससे हो रहा आपका जो लूज मोशन की समस्या है वो ठीक हो जाएगा।
है।
जैसे कि जो हमारा अगला टेबलेट है वो है Norflox TZ. Norflox TZ ये ये टेबलेट काफ़ी अच्छा होता है। ये टेबलेट दस्त अगर जब किसी को आता है बार बार उस समय ये टेबलेट दिया जाता है। ये टेबलेट काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स करता है। ये भी टेबलेट आपको एक गोली सुबह और एक गोली शाम को खाना है। Norflox TZ टेबलेट में नॉरफ्लॉक्सासिन एंड टिंडाजोल होता है। ये भी मेडिसिन आपको जो मैंने फर्स्ट मेडिसिन बताया है उसी के साथ में लेकर खाना है, दोनों साथ में। नॉरफ्लॉक्सासिन टेबलेट जो होता है, जैसे कि आपके पेट में किसी प्रकार से जो इन्फेक्शन हुआ है, आपका पेट खराब हुआ है, तो उस समस्या में ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है। Norflox TZ टेबलेट ये इस मेडिसिन का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। ये मेडिसिन आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। आप वहाँ से ये दोनों मेडिसिन जो हमने बताया है ये आप ले सकते हैं किसी भी मेडिकल स्टोर से। जैसे अगर आपको Norflox TZ टेबलेट नहीं मिलता है तो आप Loperamide के साथ में तो आप मेटिंडाजोल का टेबलेट ले सकते हैं। और जैसे कि अगर आपके पेट में दर्द होता है तो आप स्पॉस वाली टेबलेट ले सकते हैं इसके साथ में। जैसे कि हमने आपको जो मेडिसिन बताया है ये काफ़ी अच्छा होता है। अगर आपको डायरिया की प्रॉब्लम है तो आप दो ही खुराक में ठीक हो जाएंगे। और जैसे कि इसके साथ में आप इलेक्ट्रॉल का पाउडर आप ले सकते हैं या फिर आप ओ आर एस का पाउडर ले सकते हैं। जब आपको डायरिया की प्रॉब्लम हो जाती है तो आपके बॉडी डिहाइड्रेट ना हो जाए उसकी वजह से आप या तो इलेक्ट्रॉल का पाउडर या फिर ओ आर एस का जो सैचेट आता है ये आप ले सकते हैं। कि आप जितना भी पानी पिएंगे उसमें आप ओ आर एस या फिर इलेक्ट्रॉल का पाउडर घोल करके पिएंगे, वो आपके लिए सही रहेगा। जैसे ओ आर एस या फिर इलेक्ट्रॉल का पाउडर दोनों में से किसी एक का उपयोग करना है। जब भी आप पानी पिए तो उसमें डाल करके पिएं। यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और जैसे कि इसके अलावा और भी आपको दिक्कत परेशानी है तो आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से ना।